हेलो हेलो एवरीबॉडी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? सो अपने आप को बचा रहे हैं कि नहीं आप? ए क्यू आई यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर आपके शहर का 200 से ऊपर है, 300 से ऊपर है, 400 से ऊपर है, तो फिर बहुत सारी बातों का ध्यान देना ज़रूरी हो जाता है। 400 से ऊपर जिस तरह से दिल्ली का पहुंच गया है वो तो अब हज़ारडियस हो गया है। हज़ारडियस का मतलब होता है कि बिल्कुल भी आपको डैमेजिंग हो जाएगा अगर आप जाके बाहर दौड़ लगाएंगे, है ना। लंग्स डैमेज होने वाली बात हो जाएगी, हार्ट अटैक आने के और जो हार्ट के रिस्क हैं, लंग्स के रिस्क हैं, सभी प्रकार की बीमारियों के रिस्क जो है दो गुना दस गुना बढ़ते जाएंगे। स्मोकिंग के बराबर जब हम पोल्यूशन बोलते हैं तो वो वाली सिचुएशन आज आ चुकी है। अगर आप वो एक्सरसाइज करनी है तो कैसे करेंगे? सबसे पहली बात तो ये, जैसे भाई साहब ने कहा कि मेरे जिम में एयर प्यूरीफायर है, तो एयर प्यूरीफायर लाल है या नीला है या हरा है, उसका ए क्यू आई कितना मेंटेन कर रहा है, ये बहुत ही मुश्किल वाली बात है कि एक एयर प्यूरीफायर अकेला एक क्लोज्ड एरिया, अगर ओपन एरिया है तो उसको मेंटेन करेगा। एयर प्यूरीफायर रखने से कुछ तो फ़र्क पड़ेगा, दैट इज़ वेरी गुड। अगर आपके जिम में एयर प्यूरीफायर है तो एयर प्यूरीफायर के ऊपर जो आ रही है A Q I, that is a different A Q I than the A Q I in the room. जो एयर प्यूरीफायर के ऊपर अगर ए क्यू आई साठ आ रही है, सौ आ रही है, सत्तर आ रही है या ज़ीरो भी आ रही है, तो दैट जस्ट मीन्स कि वो जो एयर फेंक रहा है उसके फेंकने वाले वेंट के पास में उधर एरिया में एयर प्यूरिफिकेशन बहुत अच्छा है। दैट डजेंट मीन कि rest of the room is also at the same level. Rest of the room में लेवल बढ़ा हुआ हो सकता है, तो remember that. So air purifier should be as close to you as possible if you are exercising. अगर आपके जिम में एयर प्यूरीफायर है उसके पास जाके एक्सरसाइज करो, पास जाके। एयर प्यूरीफायर अगर रख रहे हैं तो उसमें हेपा फिल्टर होना चाहिए। हेपा फिल्टर्स इंडोर पोल्यूशंस को रिड्यूस कर सकते हैं, इफेक्टिवली पार्टिकुलेट मैटर को कैप्चर कर सकते हैं। और जैसा मैंने अपने दूसरे चैनल पे बताया था, safest A Q I limit, A Q I hundred से नीचे है तो सेफेस्ट है, हंड्रेड सिक्सटी, हंड्रेड फिफ्टी के नीचे है तो आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। टू हंड्रेड से ऊपर थोड़ा दिक्कत है। जो नॉन पोल्यूटेड एरियाज़ में रहते हैं वो जो मर्जी करें, उनसे कोई दिक्कत नहीं है हमें। <laughs> सो जो पोल्यूटेड एरियाज़ में रहते हैं आउटडोर एक्सरसाइजेज बिल्कुल भी ना करें। अगर ए क्यू आई ढाई सौ से ऊपर है तो, ढाई सौ से ऊपर है, दो सौ से ऊपर है तो बिल्कुल ना करें। डेली का ए क्यू आई आप चेक कर सकते हैं, सुबह का अलग होता है, शाम का अलग होता है। शाम को एक्सरसाइज ना करें, अर्ली मॉर्निंग या दोपहर is a best option to exercise. So अगर कोई जैसे स्पोर्ट्स एक्टिविटी करना है तो फिर दोपहर में करने की कोशिश करें। इस चीज़ में कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज ज़्यादा ख़तरनाक है। जी हाँ, कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज करना इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। Choose strength training, focus on strength training, या फिर अगर low intensity workouts, indoor workouts, yoga, pilates, stretching, body weight exercises are better, जो अच्छे से आपके बॉडी को टोन्ड भी रखेंगे। या फिर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करें, लिफ्ट वेट लिफ्टिंग करें, कोर एक्सरसाइजेस करें जो इंडोर्स कर सकते हैं, जिससे लिमिटेड एयर की रिक्वायरमेंट होती है आपकी बॉडी को। कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज बाहर जाके साइकिलिंग दौड़ना करेंगे तो वो दिक्कत वाली बात है। ऐसे सिचुएशंस में आपको बाहर जाके करते हैं तो आप अर्ली मॉर्निंग या फिर आफ्टरनून टाइम प्रेफर करें। Afternoon time is better than anything else. Low time taking exercises करें, जल्दी कम हो जाए आपका। और ए क्यू आई अलर्ट्स पे अपना ध्यान रखें। पोल्यूशन लेवल्स को चेक करके A Q I in your area आप डालेंगे गूगल पे तो अपने आप बता देगा आजकल। So that is important, please do that. और अपना मास्क पहने। मास्क आइडियली तो एन नाइन्टी फाइव मास्क होता है, लेकिन भाई साहब उसमें सांस लेना मुश्किल हो जाता है, तो या तो वेल्व वाला एन नाइन्टी फाइव मास्क पहने ताकि एटलीस्ट एक फूकना सांस आराम हो जाए, या फिर आप सिंपल सर्जिकल मास्क पहने अपने, वो सर्जिकल मास्क अच्छे से अगर सील्ड है तो वो भी काम करेगा करेगा, या सर्जिकल मास्क के ऊपर सिंपल कपड़े वाला मास्क पहने और अच्छी सीलिंग हो जाएगी। हो जाएंगे शुरू। इस चैनल को फटाफट एक्टिविटी दीजिए। एक्टिविटी का मतलब होता है लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर कर दो सारी दुनिया से।